Welcome to news BABA YouTube channel. जहाँ दोस्तों हम बात करने वाले यूपी ट्रिपल एस के बारे में। दोस्तों यूपी ट्रिपल एस के द्वारा वीडियो का एग्जाम हुआ है 22 और 23 तारीख में। फर्स्ट और सेकंड मीटिंग में आपका एग्जाम कराया गया है, यानी आपकी चार शिफ्ट में आपका एग्जाम हुआ है। जहाँ दोस्तों लेकिन एग्जाम बड़ी सावधानी और सतर्क सतर्कतापूर्वक आपका एग्जाम कराया गया है, लेकिन फिर भी वीडियो का जो एग्जाम है आपका यानी पेपर जो है वो लीक हो चुका है। अब इस भर्ती का क्या होगा, कि आपका पेपर रद्द होगा या दोबारा से आपका एडमिट कार्ड आएगा, इस जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। जहाँ दोस्तों कुछ न्यूज़ मेरे पास है जिससे कि आप प्रूफ कर सकते हो कि वीडियो का पेपर जो है वो लीक हुआ है, मैं आपको दिखाने वाला हूँ। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार मेरी वीडियो पर विजिट किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को जरूर दबा ले, उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर ले, क्योंकि वहाँ पर आपको गवर्नमेंट रिलेटेड विभिन्न प्रकार की नोटिस और पीडीएफ आपको प्रोवाइड किया जाता है जो आपके हर एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और इंपॉर्टेंट होती है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं UP triple S C video के बारे में। अब आपको वे न्यूज़ दिखा देता हूं जिससे कि आप कहोगे कि हाँ वाकई में आपका वीडियो का जो पेपर है वो लीक हुआ है। चलते हैं हम उन न्यूज़ की तरफ। प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, अगर आप वीडियो को स्किप करोगे तो आप वीडियो को नहीं समझ पाओगे। जी हाँ दोस्तों, ये कुछ न्यूज़ है मेरे पास, पेपर की कटिंग है। जी हाँ दोस्तों, पेपर ने ही खुलासा किया है कि वीडियो परीक्षा का पेपर लीक। जी हाँ दोस्तों, अट्ठासी परसेंट परीक्षार्थियों ने पहले ही इस परीक्षा को छोड़ दिया है। अब क्या है कि सात के खिलाफ मुकदमा दर्ज, तीन गिरफ्तार। जी हाँ दोस्तों, इसमें जो है सात के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज हुआ और तीन के खिलाफ जो है मतलब तीन गिरफ्तार भी हुए। पचास हजार रुपये में बेच रहे थे उत्तर पुस्तिका। जी हाँ दोस्तों, साफ खुलासा कर रहा है अखबार कि पचास हजार रुपये में जो है उत्तर पुस्तिका बेची जा रही थी और आपका जो है सात के खिलाफ जो है मुकदमा हुआ और तीन गिरफ्तार भी कर लिए गए हैं। अब बात करते हैं इसकी पूरी न्यूज़ के बारे में कि क्या लिखा है। उत्तर प्रदेश आधुनिक सेवा चयन आयोग की ओर से आयोजित ग्राम विकास अधिकारी सामान्य चयन लिखित परीक्षा का पेपर आउट हो गया। जहां दोस्तों मोबाइल बरामद, डीएमएसपी सोमवार गैंगवार ने छापा मारा, दो परीक्षार्थी के पास से मोबाइल बरामद किए गए। परीक्षा केंद्र के बाहर पुलिस ने तीन लोगों को उत्तर पुस्तिका के साथ पकड़ा। पकड़े गए युवकों में इलाहाबाद, प्रतापगढ़ और उन्नाव के लोग शामिल हैं। वे लोग पचास हजार रुपये में उत्तर पुस्तिका बेच रहे थे। जहां दोस्तों यानी कि पेपर जो है खुलासा कर रहा है कि जब एग्जाम चल रहा था तो पचास हजार रुपये में उत्तर पुस्तिका बेची जा रही थी और उसके साथ साथ उनसे जो है पचास हजार रुपये में उत्तर पुस्तिका बेचने के साथ साथ मोबाइल भी बरामद किए गए हैं परीक्षा परीक्षार्थी से। जहां दोस्तों दो फरार हो गए हैं। पुलिस ने केंद्र व्यवस्थापक और कोतवाली प्रभारी की तहरीर पर सात लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर पांच को हिरासत में ले लिया। दो आरोपी जो है फरार हो गए हैं, अभी नहीं पकड़े गए। जी दोस्तों, निजी मुचल यानी उन दोनों पर जो परीक्षार्थी थे उनको मुचलके पर भी छोड़ दिया गया है, जबकि तीनों युवकों को गिरफ्तार कर लिया गया। जी दोस्तों, यानी कि ये न्यूज़ मैंने अपनी तरफ से नहीं बनाई है, ये पेपर की कटिंग है रायबरेली हिंदुस्तान संवाद की, जिन्होंने खा जो है खुलासा किया है कि वीडियो का जो परीक्षा है वो लीक हो चुका है आप लोगों के सामने। कुछ और आपको प्रूफ दिखाने वाला हूँ, आप वीडियो पर प्लीज़ लास्ट तक जरूर बनाएं, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। जहाँ दोस्तों पाँच लाख वसूलते थे और सोलवर को देते थे एक लाख रुपए। जहाँ दोस्तों यानी कि परीक्षार्थी की जगह दूसरा सोलवर बैठता था और पाँच लाख रुपए जो है उस परीक्षा कैंडिडेट से लेते थे और एक लाख रुपए जो है सोलवर को देते थे। यानी दूसरे परीक्षार्थी की जगह दूसरा कैंडिडेट परीक्षा दे रहा है। इन्होंने बोला पाँच लाख वसूलते थे और सोलवर को दे देते एक लाख रुपए। जहाँ दोस्तों इसमें थोड़ा पढ़ लेते हैं इसके बारे में क्या लिखा है। जहाँ दोस्तों यूपी एसटीएफ ने लखनऊ व गोरखपुर में छापे मारी कर छह सोलवर तीन अभ्यर्थी व सोलवर गैंग के मास्टरमाइंड को पकड़ा है। एसएसपी एसटीएफ अभिषेक सिंह ने बताया कि शनिवार को 16 जिलों में यूपी ट्रिपल एससी द्वारा ग्राम विकास पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी और सामान्य कल्याण पर्यवेक्षक पद के लिए भर्ती प्रक्रिया आयोजित की गई थी। इसी दौरान सूचना मिली कि राजधानी के जानकीपुरम स्थित कृष्णा कॉन्वेंट इंटर कॉलेज में सोलर परीक्षा किसी अन्य अभ्यर्थी के स्थान पर परीक्षा दे रहा है। एसटीएफ ने वहां छापेमारी कर परीक्षार्थी दे रहे आरा बिहारी बिहार निवासी सोलवर मनीष कुमार को दबोच लिया। उससे बताया कि वह उसने बताया कि वह प्रतापगढ़ के सांगीपुर निवासी राजू पटेल की जगह पर परीक्षा देने आया था। उसे कब्जे से राजू पटेल नाम का फर्जी आधार कार्ड भी बरामद हुआ है। वहीं कृष्णा नगर के महानगर कॉन्वेंट स्कूल से एसटीएफ ने जहानाबाद बिहार के सत्येंद्र कुमार को पकड़ा। वह प्रतापगढ़ के कुलदीप यादव की जगह परीक्षा दे रहा था। लखनऊ में ही निशातगंज स्थित M K S D inter college Jehanabad Bihar निवासी सोलह विकास कुमार को भी अरेस्ट किया गया है। जी दोस्तों, उसके बाद कानपुर गोरखपुर से भी दबोचे। जी दोस्तों, सभी जगह से जो है पेपर लीक का मामला आ रहा है और सभी जगह से परीक्षार्थी जो है अन्य की परीक्षा दे रहा है, यानी कि सोलवर जो है वो उनकी जगह बैठा हुआ है। क्या यही परीक्षा है? परीक्षा से पहले बोला गया था कि एसडीएम की निगरानी में परीक्षा रहेगी, उसके साथ साथ बड़ी सतर्कता के साथ परीक्षा होगी, कोई भी पेपर लीक का मामला और कुछ नहीं आएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। लेकिन साफ साफ अखबारों ने खुलासा किया है कि कई अभ्यर्थी पकड़े गए हैं जो दूसरे की जगह परीक्षा दे रहे थे। उसके साथ साथ व्हाट्सएप पे उत्तर पुस्तिका पचास पचास हज़ार रुपये में बेची जा रही थी। जी दोस्तों, क्या यही परीक्षा है? अब बात करते हैं व्हाट्सएप के जरिए पेपर लीक। जी दोस्तों, व्हाट्सएप के जरिए भी पेपर लीक करा जा रहा है।
इसके बारे में पढ़ लेते हैं डिटेल में कि क्या बोला है। एसएसपी विशाल विक्रम सिंह के मुताबिक गैंग के सरगना डॉक्टर शरद कुमार सिंह ने बताया कि पूरे राज्य में उसके गैंग के सदस्य एक्टिव है, जो अभ्यर्थी ढूंढकर, जो अभ्यर्थी ढूंढकर उन्हें एग्जाम निकलवाने के एवज में 10 से 12 लाख रुपए की डील करते हैं, डील करते हैं। उसके बाद गैंग मेंबर उस अभ्यर्थी का एडमिट कार्ड व 2 लाख रुपए एडवांस लेकर उसे भेज देते थे। फिर वह उत्तम के जरिए स्कूल के मैनेजर से मिलकर सेटिंग कर परीक्षा हॉल में अपने गैंग के सदस्यों की कक्ष निरीक्षक के रूप में ड्यूटी लगवा देते थे। ड्यूटी पर लगे यह कक्ष निरीक्षक पेपर को फोटो व्हाट्सएप के जरिए उसे भेज देते थे। उस पेपर का, उस पेपर को सोल्वर, उस पेपर को जो है ड्यूटी पर लगे परीक्षा निरीक्षक जो है पेपर को फोटो व्हाट्सएप के जरिए उसे भेज देते थे। उस पेपर को सोल्वर से आनन फानन सोल्व कराकर वापस कक्ष कक्ष निरीक्षक को भेज दिया जाता था, जिसके बाद कक्ष निरीक्षक सोल्वर पेपर के जरिए उन अभ्यर्थियों को ओएमआर सीट भरवा देते थे। जहाँ दोस्तों, यानी इतना बड़ा खेल खेला जा रहा है और हमें और सभी कैंडिडेट को नहीं पता है, यह खुलासा किया है अखबार ने, लखनऊ की न्यूज़ है। जहाँ दोस्तों साफ साफ खुलासा किया है कि एसएसपी विशाल विक्रम सिंह के मुताबिक बात बताई गई है जहाँ दोस्तों कि 10 से 12 लाख रुपए में डील होती है। उसके बाद जो है सोल्वर को बैठा दिया जाता है, 2 लाख रुपए मैनेजर को दे करके अपने जो कैंडिडेट है वो निरीक्षक के रूप में लगा दिए जाते हैं। उसके बाद वो फोटो खींच करके अन्य अभ्यर्थी को भेज दिए जाते हैं। वहाँ से पेपर सोल्व होकर वापस उनके पास आता है। उसके बाद ओएमआर सीट को फिल करा दिया जाता है। जहाँ दोस्तों 12 से 10 लाख रुपए में वीडियो अगर कैंडिडेट बन रहे हैं तो क्या ये गलत है या सही है? जहाँ दोस्तों ये बिल्कुल गलत है। उन कैंडिडेट का क्या होगा जो मेहनत कर रहे हैं और अपनी अच्छे से स्टडी कर रहे हैं, अपना फ्यूचर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अब क्या होगा, पेपर रद्द होगा या नहीं होगा, उसके बारे में हम बात करते हैं। कुछ और प्रूफ है हमारे पास, कुछ और ऐसी न्यूज़ है उसके बारे में हम आपको बताते हैं। प्लीज़ लास्ट तक जरूर देखें इस वीडियो को, स्किप ना करें। जहाँ दोस्तों वीडियो भर्ती परीक्षा दोबारा कराने की मांग। जी हाँ दोस्तों, इलाहाबाद में अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ग्राम विकास अधिकारी वीडियो भर्ती परीक्षा निरस्त कराने की मांग को लेकर भी आंदोलन तेज हो गया। पेपर आउट होने का आरोप लगाते हुए परीक्षार्थियों ने जुलूस निकाला और कलेक्ट्रेट में प्रदर्शन किया, उन्हें ज्ञापन भी सौंपा। चंद्रशेखर आजाद पार्क में हुई एक अन्य बैठक में भी दोबारा परीक्षा कराने तथा दोषियों के खिलाफ मुकदमा लिखकर सख्त कार्रवाई कराने की मांग की गई है। प्रतियोगियों का कहना है कि रायबरेली के अलावा इलाहाबाद के केंद्र पर भी कई अभ्यर्थियों के मोबाइल पर परीक्षा से पहले प्रश्न पत्र का हल पहुंच गया था। उनका कहना था कि परीक्षा ने वो पुलिस ने तीन लोगों को गिरफ्तार भी किया है। इस आधार पर परीक्षा निरस्त करने की मांग को लेकर परीक्षार्थियों ने प्रतियोगी ने बैंक रोड में कलेक्ट्रेट तक जुलूस निकाला। चंद्रशेखर आज़ाद पार्क में हुई बैठक में आज़ाद अजय गौतम का कहना था कि कई अभ्यर्थियों के पास से परीक्षा कक्ष में मोबाइल भी मिला है, मिला था। इस तरह की शिकायत कई जिलों में है, इसीलिए दोबारा परीक्षा होनी चाहिए। बैठक में ब्रजेश यादव, मुनेश शर्मा, महेश यादव, विकास यादव, ठाकुर अनुराग सिंह आदि मौजूद रहे। पेपर आउट करने का आरोप लगा निकाला जुलूस, कलेक्टरो कलेक्ट्रेट में सौंपा ज्ञापन। जहां दोस्तों यानी सभी अभ्यर्थी ने इलाहाबाद में जो है ज्ञापन दिया है कलेक्ट्रेट साहब को कि परीक्षा को दोबारा कराया जाए। अब देखते हैं कि परीक्षा क्या होगी, दोबारा होगी या नहीं होगी। प्लीज़ सभी कैंडिडेट से रिक्वेस्ट है कि आप अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताएं कि अगर आपको लगता है कि पेपर लीक हुआ है या पेपर व्हाट्सएप के जरिए फैला है तो पेपर जो है परीक्षा दोबारा हो दोबारा होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। और प्लीज़ सभी कैंडिडेट मुझे भी बताएं कि आपका स्कोर क्या बना है। आपने आंसर की सभी ने चेक कर लिया कि आपका स्कोर क्या क्या बना है। आउट ऑफ 150 से आपका नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने राइट है, आप ये भी कमेंट में बताएं। और ये भी बताएं कि आप दोबारा परीक्षा कराना चाहते हैं या नहीं कराना चाहते हैं, या फिर इस मामले में ये जो खबर है ये बिल्कुल सटीक 100% सत्य है, क्योंकि ये पेपर की कटिंग है, ये मैंने अपने पास से नहीं बनाई है, मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया है। तो आप प्लीज़ ज़रूर कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपकी राय क्या है, और उसके साथ साथ क्या हर यूपी के हर एग्ज़ाम ऐसे ही लीक हो गए। एक क्वेश्चन, एक सवाल ये भी है आप लोगों से, आप प्लीज़ कमेंट में ज़रूर दें और हमें बताएं कि अभी तक कौन सा ऐसा एग्ज़ाम है यूपी के अंदर जो लीक नहीं हुआ है। जो भी भर्ती आती है उसी का पता चलता है कि पेपर लीक हो गया है या पेपर सही से नहीं बांटा गया है, जैसे भी होता है वैसे चल ही रहा है। अब आगे क्या होने वाला है इस भर्ती में, वो जैसा भी होगा हम आपको पल पल भर जो है न्यूज़ आपको अपडेट करते रहेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, उसके साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबा ले और साथ में जो है टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले। वहाँ पर आपको गवर्नमेंट रिलेटेड विभिन्न प्रकार की नोटिस और पीडीएफ आपको प्रोवाइड किया जाता है। तो मिलते हैं कोई कोई ऐसी अच्छी खबर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।